Hello everyone, welcome to Breaktime Classes. इस वीडियो में हम dhyeya ias की UPPCS TEST SERIES का इलेवेंथ नंबर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। इससे पहले हम दस पेपर सॉल्व कर चुके हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और इस इलेवेंथ नंबर वाले में ज़्यादातर फोकस किया गया है साइंस पे, एनवायरनमेंट पे और करंट अफेयर पे। तो ये सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। आठ दस क्वेश्चन ईजी हैं, बाकी टफ हैं, इसलिए आप अच्छे से पढ़िएगा, क्योंकि साइंस के क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं और हमारे गलत हो जाते हैं, क्योंकि हम साइंस पे ध्यान नहीं देते, केवल हिस्ट्री ज्योग्राफी में अटके रहते हैं और इससे काफ़ी क्वेश्चन पूछे जाते हैं इन्वायरमेंट से, साइंस से। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक मूल मात्रक नहीं है? तो सेकंड, मोल और एम्पियर ये तीनों मूल मात्रक हैं, जबकि न्यूटन जो है इसे व्युत्पन्न मात्रक कहते हैं, जो दूसरे मूल मात्रकों से उत्पन्न होता है। मूल मात्रक की संख्या जो होती है वो सात है। मूल मात्रक केवल सात होते हैं, metre, kilogram, second, ampere, kelvin, mole और कैंडेला। और न्यूटन बल का मात्रक है, ये व्युत्पन्न मात्रक है। नेक्स्ट है, कुएं से पानी भरते समय रस्सी टूट जाने पर व्यक्ति का पीछे गिर जाना एक उदाहरण है। ये किस चीज़ का उदाहरण है? तो यह न्यूटन के गति विषयक तृतीय नियम का, ऑप्शन सी। न्यूटन के गति विषयक तृतीय नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत जनित्र परिवर्तित करता है, किसे परिवर्तित करता है? तो ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, ऑप्शन ए। विद्युत जनित्र या यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। नेक्स्ट है, घास स्थलीय पारितंत्र में संख्या का पिरामिड होता है, तो संख्या का पिरामिड घास में सीधा होता है, हमेशा सीधा होता है, ऑप्शन होगा ए। मतलब जो संख्या होती है नीचे घास ज़्यादा होती है, उसके बाद जो ग्रास हॉपर्स होते हैं, जिसे जो घास खाने वाले जीव होते हैं, उनका नंबर आता है संख्या में, फिर मेढक का नंबर आता है, फिर स्नेक का नंबर आता है, तो ऊपर से नीचे से ऊपर संख्या घटती जाती है, इसलिए इसे सीधा पिरामिड कहते हैं। उल्टा पिरामिड नीचे को बनता है। नेक्स्ट है, निम्न युग्मों पर विचार करें। एक तरफ दिया है कुछ पदार्थ और इससे किसका निर्माण होता है? तो ग्लोबर साल्ट, इससे सीसा का निर्माण होता है, पहला सही है। दूसरा है केलगन, केलगन से जल की स्थायी कठोरता को दूर किया जाता है। ओजोन कीटनाशक के रूप में यूज होता है। उपरोक्त में से कौन सा सही सुमेलित है? तो तीनों सही हैं, ऑप्शन होगा डी, उपर्युक्त सभी। नेक्स्ट है, जल प्रक्रमण संयंत्रों में खुले हुए ठोस पदार्थ को हटाने के लिए क्या उपाय किए जाते हैं? तो इसके लिए किया जाता है रिवर्स ऑस्मोसिस, आसवन और आयन एक्सचेंज। ठोस पदार्थ को निकालने के लिए जल से कौन-कौन सी विधि अपनाई जाती है? रिवर्स ऑस्मोसिस, आसवन और आयन एक्सचेंज, ऑप्शन सी हो गया। नेक्स्ट है, फोटोफास्फोराइलेशन में क्या होता है? तो इसमें एडीपी से एटीपी का निर्माण होता है, एडीपी से एटीपी। नेक्स्ट है, वर्णक युक्त और प्रकाश परावर्तक कोशिकाएं हैं, तो ये कोशिकाओं के नाम है क्रोमैटोफोर, ऑप्शन सी। ये कोशिकाएं किनमें पाई जाती हैं? तो उभयचरों में, मछलियों में और रेंगने वाले जीव में क्रोमैटोफोर नाम का वर्णक युक्त कोशिकाएं पाई जाती हैं। नेक्स्ट है, उपर्युक्त युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो राष्ट्रीय उद्यान दिए हैं और राज्यों के नाम। इंटांकी, इंटांकी राष्ट्रीय उद्यान नागालैंड का है, पहला वाला सही है। दूसरा है सिंहलीला, सिंहलीला पश्चिम बंगाल का, ये भी सही है। ऑप्शन सी है बेतला मेघालय दिया है, ये गलत है। तीसरा वाला गलत है, गलत पूछा है तो ऑप्शन सी सही होगा। और चौथा है ताड़ोबा, ये महाराष्ट्र का है, ये भी सही है। तो ये जो बेतला है ये कहाँ का है? बेतला है झारखंड का। अगर यहाँ झारखंड लिखा होता तो ये सही होता, गलत पूछा है ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट है एल्गल ब्लूम से तात्पर्य है, तो इससे तात्पर्य है जल की सतह पर बने शैवालों की परत को कहते हैं एल्गल ब्लूम। जल की सतह पर बने शैवालों की परत को एल्गल ब्लूम कहते हैं, ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट है डिनेचर्ड अल्कोहल क्या होता है? तो ये होता है एथेनॉल और मेथेनॉल का mixture, ethanol plus methanol. Denatured alcohol याद रखिएगा क्या होता है, एथेनॉल और मेथेनॉल। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा लवण क्रिस्टल वृद्धि का एक उदाहरण है? तो ये है भौतिक अपक्षय का उदाहरण, ऑप्शन बी। लवण क्रिस्टल वृद्धि किसका उदाहरण है? भौतिक अपक्षय का। नेक्स्ट है, देखिए क्वेश्चन थोड़े टफ लग सकते हैं लेकिन बाद में कभी ये क्वेश्चन मिले तो गलत नहीं होने चाहिए, इसलिए हम सारे क्वेश्चन देखेंगे अच्छे से। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ऐसे असत्य है? तो असत्य फाइंड करना है। भारत को 25 जैव भौगोलिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है, तो ये सही है। दूसरा है इस विभाजन का आधार तुंगता, स्थलाकृति, वर्षा इत्यादि है, दूसरा भी सही है। तो इसमें असत्य पूछा है, ना एक असत्य है ना दो, ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन जैव विविधता संरक्षण की स्वस्थानीय पद्धति नहीं है? तो स्वस्थानीय यानी नहीं है जो है वो है जीन बैंक, ये बाह्य स्थानीय पद्धति है। स्वस्थानीय कौन सी होती है? जो उनका प्राकृतिक आवास स्थान होता है जीवों का, वहाँ पे अगर कोई पद्धति अपनाई जाए तो उसे स्वस्थानीय कहते हैं, जबकि उनके जो आवास से बाहर कोई चीज़ हो रही है तो उसे बाह्य स्थानीय कहते हैं। जीन बैंक बाह्य स्थानीय है, जबकि समुद्री संरक्षित क्षेत्र क्षेत्र ये भी स्वस्थानीय है, ये भी जियोस्फीयर रिजर्व ये भी स्वस्थानीय है, राष्ट्रीय उद्यान भी स्वस्थानीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में प्रदूषकों में कौन अपने मूल स्वरूप में रहकर प्रदूषण फैलाता है? तो ये है डीडीटी, ऑप्शन ए। जो मूल स्वरूप में रह के प्रदूषण फैलाते हैं उन्हें प्राथमिक प्रदूषक भी कहा जाता है। इसमें डीडीटी भी आता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी, कार्बन मोनोऑक्साइड, प्लास्टिक, ये सभी आते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर बताएं। पहला कथन है रासायनिक ऑक्सीजन मांग यानी सीओडी का मान जैविक ऑक्सीजन मांग से अधिक होता है, तो पहला वाला सही सही है। दूसरा कारण इसका लिखा है जैविक ऑक्सीजन मांग कुल ऑक्सीजन की माप है जो जल में उपस्थित कुल कार्बनिक पदार्थों जैव क्षयकारी तथा जैव अक्षयकारी के ऑक्सीकरण के लिए आवश्यक है। तो दूसरा वाला गलत है, क्योंकि जो बीओडी होता है वो केवल जैविक ऑक्सीकरणीय कार्बनिक पदार्थों की मात्रा का आकलन करता है, जबकि जो सीओडी होता है, सीओडी ऑक्सीजन की कुल मांग की माप करता है जो जल में उपस्थित कुल कार्बनिक पदार्थों के ऑक्सीकरण के लिए आवश्यक है। तो ये जो व्याख्या है ये सीओडी की है, बीओडी की नहीं है। तो पहला वाला सही है, दूसरा गलत है, ऑप्शन होगा सी। नेक्स्ट है, पारिस्थितिकी तंत्र में निम्न में से किसका चक्रण नहीं होता है? तो ये ऊर्जा का चक्रण नहीं होता है। कार्बनिक पदार्थों का भी चक्रण होता है, कार्बनिक पदार्थों का जल का भी, ऊर्जा का चक्रण नहीं होता है। ये एक दिशा में प्रवाह करती है, एक दिशी होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक युग्म बेमेल है? आविष्कारक लिखे हैं और आविष्कार लिखे हैं कुछ और उसके आविष्कारक के नाम। तो टीबी चिकित्सा, टीबी चिकित्सा के थे रॉबर्ट कोच, पहला वाला सही है। दूसरा हैजे का टीका किसने बनाया था? रॉबर्ट कोच ने। विटामिन डी की खोज किसने की? हॉपकिंस ने। जीवाणु की खोज इवानोवस्की ने नहीं की थी, ल्यूवेनहॉक ने की थी। तो गलत पूछा है, ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है, एक बार फिर से देख लीजिए, टीबी चिकित्सा रॉबर्ट कोच, हैजे का टीका Robert Koch, vitamin D Hopkins और जीवाणु ल्यूवेनहॉक। गलत कौन सा हो गया? Option D. Next है, वर्णांध व्यक्ति कि किन रंगों में भेद नहीं कर सकता है? तो वर्णांध व्यक्ति जो होता है उसे लाल और हरे में कंफ्यूजन होता है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सी पूर्ण रूपेण अंतःस्रावी ग्रंथि है? तो ये ग्रंथि है पीयूष ग्रंथि, ऑप्शन बी। पेयजल को शुद्ध करने के लिए पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग क्यों किया जाता है? क्योंकि ये ऑक्सीकारक है। पोटेशियम परमैंगनेट एक ऑक्सीकारक है, ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट है, मेलानिन एक प्राकृतिक वर्णक है जो मानव त्वचा, बाल और परितारिका को रंग प्रदान करता है या किससे सुरक्षा प्रदान करता है? तो मेलानिन होने की वजह से पराबैंगनी विकिरण से बचाव होता है, ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट है, प्रोबायोटिक पद किसके लिए प्रयुक्त किया जाता है? तो ये किया जाता है सजीव सूक्ष्मजीवी खाद्य संपूरक के लिए, ऑप्शन होगा डी। प्रोबायोटिक सजीव सूक्ष्मजीवी खाद्य संपूरक के लिए यूज होता है। नेक्स्ट है, अधिक ऊंचाई पर जल अपेक्षाकृत कम तापमान पर उबलता है क्योंकि क्योंकि वायुदाब कम होता है। जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं वायुदाब कम होने लगता है। तो पहला वाला सही होगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, जब शुद्ध जल प्रबलता से उबलता है तो सतह पर, सतह की ओर उठने वाले बुलबुले मुख्यतः किससे बने होते हैं? तो ये बुलबुले वायु के बने होते हैं, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें तथा सत्य कथन का चुनाव करें। पहला कथन है, शैवाल को पारिस्थितिकी तंत्र के प्रथम पोषण स्तर पर रखा गया है, तो पहला सही है। दूसरा है, जैव आवर्धन का सर्वाधिक दुष्प्रभाव द्वितीय उपभोक्ता पर पड़ता है, तो दूसरा वाला गलत है। जैव आवर्धन का सर्वाधिक प्रभाव जंतुओं और मनुष्यों पर पड़ता है, तो सही कौन सा होगा? केवल एक, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या से सही है? पहला कथन है, वन के वन के जीव संख्या का पिरामिड उल्टा होता है, तो पहला वाला सही है, वन के जीव संख्या का पिरामिड उल्टा होता है। दूसरा है, प्रकाश संश्लेषण की दर लगभग 30 से 35 सेंटीग्रेड तक अधिकतम होती है, तो ये भी सही है, ऑप्शन होगा सी, एक और दो दोनों। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला कथन है, यह अधिनियम 1972 के स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस को लागू करने हेतु पास किया गया था, तो ये सही है। दूसरा है, यह कानून स्वैच्छिक है, इसके तहत दंड का प्रावधान नहीं है, तो ये गलत है, ये स्वैच्छिक नहीं है, इसके तहत दंड का प्रावधान है। तो इसमें सही कौन सा है? ऑप्शन ए, केवल वन। नेक्स्ट है, अनुक्रमण में सबसे निर्णायक भूमिका निभाते हैं, तो सबसे निर्णायक भूमिका होती है जलवायु की, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पर विचार करें, जीवाणु, कवक, विषाणु पारितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में कौन सा ऐसे अपघटक कहलाते हैं? तो ये जीवाणु और कवक ये दोनों अपघटक कहलाते हैं, जबकि विषाणु अपघटक नहीं है। बोलोमीटर का प्रयोग किस एक के मापन हेतु किया जाता है? तो बोलोमीटर का यूज़ होता है ऊष्मीय विकिरण के मापन मापन के लिए। किसके लिए? ऊष्मीय विकिरण के मापन के लिए बोलोमीटर का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है, ठोस पदार्थों में ऊष्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान पर संचरण किस विधि द्वारा होता है? तो इस विधि को कहते हैं चालन विधि, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, जब एक ठोस के अणु जो हैं एक दूसरे से टकराते हैं तो ऊष्मा का स्थानांतरण होता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर बताएं। पहला कथन है, लाल रंग का वर्ण विक्षेपण सबसे कम होता है, तो पहला सही है। दूसरा है, लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होता है, तो इसका कारण भी सही है, ऑप्शन होगा ए।
नेक्स्ट है, देख लीजिए एक बार फिर से, वर्ण विक्षेपण सबसे कम किसका होता है? लाल रंग का। क्यों होता है सबसे कम? क्योंकि इसका तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक होता है। सोनार किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये कार्य करता है पराश्रव्य तरंगों के परावर्तन के सिद्धांत पर। इसका यूज़ कहाँ होता है? इसका यूज़ समुद्रों में गहराई नापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट है, सूची वन को टू से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। आविष्कार और आविष्कारक के नाम। ऊष्मीय आयनन, ऊष्मीय आयनन का आविष्कार किया था मेघनाथ साहा ने। पहले का हो जाएगा सी। क्वांटम यांत्रिकी, इसका आविष्कार किया था सत्येंद्र नाथ बोस ने। केस्कोग्राफ का आविष्कार किया था जगदीश चंद्र जगदीश चंद्र बोस ने। अणुओं द्वारा प्रकाश का अपर, अप्रत्यास्थ प्रकीर्णन, ये था चंद्रशेखर वेंकट रमन का आविष्कार। एक बार फिर से देख लीजिए, उसमें आयनन मेघनाथ साहा, क्वांटम यांत्रिकी सत्येंद्र नाथ बोस, केस्कोग्राफ जगदीश चंद्र बोस, अणुओं द्वारा प्रकाश का प्रत्यास्थ प्रकीर्णन चंद्रशेखर वेंकटरमन। तो ऑप्शन इसमें कौन सा सही होगा? Option D. Next है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ऐसे सत्य है? पहला कथन है हाइड्रोजन सबसे हल्का तत्व है, ये सही है। दूसरा है ग्रेफाइट सर्वाधिक विद्युत चालकत्व वाला अधातु है, ये भी सही है, दोनों सही है। ऑप्शन होगा सी, एक और दो दोनों। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर बताएं। पहला कथन है अपमार्जक पृष्ठ तनाव के सिद्धांत पर कार्य करता है, ये सही है। अपमार्जक मिलाने पर पृष्ठ का जल का पृष्ठ तनाव बढ़ जाता है, ये गलत है। अपमार्जक मिलाने से जल का पृष्ठ तनाव घट जाता है। दूसरा वाला गलत है, केवल पहला सही है। ऑप्शन होगा सी, ए सही है परंतु आर गलत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से असत्य कथन चुने। पहला कथन है विद्युत चुंबकीय तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं, तो पहला वाला असत्य चुनना है, पहला वाला सही है। दूसरा है विद्युत का प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, ये भी सही है। इसमें असत्य चुनना था तो डी होगा, ना तो एक ना तो दो। पहला क्या था? विद्युत चुंबकीय तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होते हैं, याद रखिएगा। दूसरा है प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग है, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, खाद्य श्रृंखला में उत्पादक के संबंध में निम्न में से कौन सा ऐसे कथन सत्य है? पहला कथन है ये प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन निर्माण करते हैं, तो ये सही है, सत्य चुनना है। दूसरा है ये जैविक तथा अजैविक घटकों के मध्य विचौलीय का कार्य करते हैं, ये भी सही है। ऑप्शन होगा सी, एक और दो दोनों। सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में त्वचा में बनने वाला विटामिन कौन सा है? तो ये तो बहुत ईजी है, ऑप्शन होगा बी, विटामिन डी।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किए गए प्रोजेक्ट एलिफेंट के संबंध में सत्य नहीं है? पहला कथन है, यह वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में शुरू हुआ था, ये सही है। इसे केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना के रूप में प्रारंभ आरंभ किया गया था, ये भी सही है। इसका मुख्य उद्देश्य हाथियों, उनकी आवास एवं गलियारे की रक्षा करना है, ये भी सही है। यह केवल जन, जंगली हाथियों के कल्याण पर केंद्रित है, तो ये गलत है। ये जंगली और पालतू दोनों हाथियों के लिए है, तो इसका ऑप्शन कौन सा गलत होगा? ऑप्शन डी, सत्य नहीं पूछा है, ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट है, शीतल पेयों में निम्नलिखित में से कौन सा एक एल्कोलाइड्स पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है? किस एक में एल्कोलाइड्स पाया जाता है? तो ये है कैफीन, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक हृदय का प्राकृतिक पेसमेकर है? तो ये है S A nodes, option C. ये एक दाएं साइड हृदय के रहता है, यानी हमारे हार्ट के दाहिने साइड स्थित रहता है और हमारी जो हृदय गति है उसे कंट्रोल करता है, ऐसे नोट्स। नेक्स्ट है, सूची वन को टू से सुमेलित कर दें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। एक तरफ यौगिक दिया, दिया है, दूसरी तरफ उसका उपयोग। जिंक सल्फाइड का उपयोग होता है श्वेत पिगमेंट के रूप में, जिंक ऑक्साइड का होता है मलहम बनाने में, जिंक बाइकार्बोनेट का होता है बेकरी उद्योग में, आयोडीन का कीटाणुनाशक में। सभी सही है, एक दो तीन चार होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, पायरोलुसाइट किसका अयस्क है? तो ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, ये मैग्नीज का अयस्क है, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से कौन सी एक अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाई जाती है? तो ये गैस है रेडॉन, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, आतिशबाजी के दौरान लाल चटक रंग किस एक की उपस्थिति के कारण होता है? तो ये बेरियम की उपस्थिति के कारण होता है, ऑप्शन बी। आतिशबाजी के दौरान लाल चटक रंग बेरियम के कारण होता है। मानव के दूध में प्रोटीन की मात्रा कितनी होती है? तो ये होती है 1.1 ग्राम प्रति 100 मिलीलीटर। वह ग्रंथि जो वयस्क अवस्था में गायब हो जाती है परंतु बच्चों में क्रियाशील रहती है, तो ये ग्रंथि का नाम है थाइमस। बच्चों में रहती है, बड़ों में गायब हो जाती है। निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक असत्य है? पहला कथन है, पारितंत्र के प्रत्येक पोषण स्तर पर टेन परसेंट ऊर्जा जैव क्रियाओं में उपभोग कर ली जाती है। तो ये गलत है, असत्य पूछा है, पहला ही होगा। यहाँ टेन परसेंट की जगह नाइन्टी परसेंट होना चाहिए, क्योंकि पारितंत्र में प्रत्येक पोषण स्तर पर नाइन्टी परसेंट ऊर्जा जैव क्रियाओं में उपभोग कर ली जाती है। दूसरा है, प्रकाश संश्लेषण में ऊर्जा का रूपांतरण रासायनिक ऊर्जा के रूप में होता है, दूसरा सही है। एक वृक्ष के पारिस्थितिकी तंत्र तंत्र का संख्या पिरामिड सदैव उल्टा होता है, ये भी सही है। एक संतुलित पारिस्थितिकी तंत्र में जीवों की संख्या स्थिर होती है, ये भी सही है। पहला गलत है, ऑप्शन होगा ए। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर बताएं। पहला कथन है विषाणुओं का अध्ययन जैव विकास के अध्ययन किया के अध्ययन में किया जाता है, ये सही है। दूसरा कारण लिखा है विषाणुओं में केवल निर्जीव गुण विद्यमान होते हैं, तो ये गलत है। विषाणु जो होता है वो सजीव और निर्जीव दोनों के गुण उसमें होते हैं, उनके बीच की कड़ी कहा जाता है। तो इसका पहला सही होगा, दूसरा गलत, ऑप्शन होगा सी। घाव भरने के लिए निम्नलिखित विटामिनों में कौन सा एक सहायक है? तो यह है विटामिन सी, ऑप्शन सी। सूची वन को टू से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर चुनिए। मलेरिया रोग किस अंग को प्रभावित करता है? तो मलेरिया तिल्ली को प्रभावित करता है। सोने की बीमारी, तिल्ली मतलब होता है स्प्लीन, सोने की बीमारी ये मस्तिष्क को प्रभावित करती है। हैजा, हैजा आंत को और क्षय रोग फेफड़े को। ऑप्शन होगा, ऑप्शन सही है डी। नेक्स्ट है विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत नींद का अध्ययन किया जाता है? तो ये शाखा है हिप्नोलॉजी, ऑप्शन ए। सूची वन को टू से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। एक तरफ आविष्कार दिए, दूसरी तरफ वैज्ञानिक के नाम। टीबी बैक्टीरिया की खोज रॉबर्ट कोच ने की थी, बैक्टीरिया की खोज ल्यूवेनहॉक ने की थी, गर्भ निरोधक गोलियां पिनकस ने, सल्फा ड्रग्स डॉगमैक ने। ऑप्शन होगा ऑप्शन ए। एक बार फिर से देख लेते हैं। टीबी बैक्टीरिया की खोज रॉबर्ट कोच ने, बैक्टीरिया की ल्यूवेनहॉक ने, गर्भ निरोधक गोलियां पिनकस, सल्फा ड्रग्स डॉगमैक। नेक्स्ट है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ विटामिन का नाम लिया है, लिखा है, दूसरी तरफ कमी से होने वाला रोग। रेटिनॉल की कमी से होता है जीरो जीरोथैल्मिया। दूसरा है फोलिक एसिड, इससे एनीमिया होता है। राइबोफ्लेविन, तो राइबे राइबोफ्लेविन जिसे विटामिन बी टू कहते हैं, इसे त्वचा का फटना होता है और आंखों का लाल होना। तो सी गलत है, इसमें गलत ही पूछा है। जबकि जो बाल का सफ़ेद होना है वो विटामिन बी फाइव जिसे पेंटोथेनिक अम्ल कहते हैं उसकी वजह से होता है बाल का सफ़ेद होना। और फिलोक्विनोन, इसे रक्त का थक्का ना जमना होता है। तो बाकी सही है, ऑप्शन सी गलत है। नेक्स्ट है पेप्टाइड है एक प्रकार के, तो पेप्टाइड क्या है? यह है व्युत्पन्न प्रोटीन, ऑप्शन सी। शरीर में वसा का संश्लेषण कहाँ होता है? तो ये होता है माइटोकॉन्ड्रिया में, ऑप्शन बी।
सूची वन को टू से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए। एक तरफ पादप हार्मोन दिए, दूसरी तरफ उनके कार्य। तो ऑक्सिन का कार्य होता है वृद्धि नियंत्रण, जिब्रेलिन्स का बौने पौधों को लंबा करना, साइटोकाइनिन का कोशिका विभाजन, एबीसी एबीसीसी एसिड का वृद्धि रोधक। फिर से एक बार देख लेते हैं, ऑक्सिन वृद्धि नियंत्रण, जिब्रेलिन्स बौने पौधों को लंबा करना, साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन, एब्सिसिक एसिड वृद्धि रोधक। तो इसमें सही कौन सा होगा? एक दो तीन चार, ऑप्शन होगा ए। इसमें थोड़ा सा हिंदी वाला थोड़ा ढक गया है, इसलिए मैंने इंग्लिश वाला भी ले लिया है। तो पहला है सिक्सटी नंबर का क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया हेतु क्या आवश्यक नहीं है? तो इसमें पानी दिया है, जल, क्लोरोफिल, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसके लिए आवश्यक क्या नहीं है? नाइट्रोजन, ऑप्शन सी। प्रकाश संश्लेषण में जल भी आवश्यक है, क्लोरोफिल भी, कार्बन डाइऑक्साइड भी, नाइट्रोजन नहीं है। नेक्स्ट है, जीव द्रव्य का लगभग कितना भाग जल होता है? तो ये होता है एट्टी परसेंट भाग, जीव द्रव्य का एट्टी परसेंट भाग जल होता है। दूसरा है 1992 के पृथ्वी सम्मेलन में एजेंडा 21 के तहत इसके प्रति पूर्ण समर्थन व्यक्त किया गया, तो ये भी सही है, पहला भी सही, दूसरा भी सही। तीसरा है, वर्ष 2002 के जोहान्सबर्ग सम्मेलन का मूल विषय सतत विकास था, ये भी सही है। उपरोक्त सभी कथन सही हैं, ऑप्शन डी। सतत विकास का संबंध ब्रंटलैंड रिपोर्ट से है। 1992 के पृथ्वी सम्मेलन में एजेंडा 21 के तहत इसके प्रति पूर्ण समर्थन व्यक्त किया गया और उसके बाद 2002 में जोहान्सबर्ग सम्मेलन का मूल उद्देश्य, मूल विषय जो था वो सतत विकास था। सभी सही है, ऑप्शन होगा डी। निम्नलिखित में से किस एक में जैव द्रव्यमान का न्यूनतम वार्षिक उत्पादन होता है? तो ये है गहरे सागर में। गहरे सागर में न्यूनतम जैव द्रव्यमान होता है, यानी यहाँ पे जो प्रजातियाँ हैं, पेड़ पौधे, जंतु सबसे कम होते हैं गहरे सागर में। यहाँ पे उथले सागर की बात नहीं की जा रही है, ऊपर बहुत सारी वनस्पतियाँ होती हैं, जबकि नीचे एकदम गहरे सागर में कुछ नहीं होता। नेक्स्ट है, प्राकृतिक स्रोतों में वैश्विक मीथेन उत्सर्जन का सर्वाधिक भाग उत्पन्न होता है, तो ये होता है आर्द्र भूमियों से, ऑप्शन होगा सी। प्राकृतिक स्रोतों में वैश्विक मीथेन उत्सर्जन का सर्वाधिक भाग उत्पन्न होता है आर्द्र भूमियों से। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर बताएं। पहला कथन है, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल का भंडारण कांच के बर्तन में नहीं किया जा सकता है, तो पहला सही है। दूसरा है, कांच हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल के साथ प्रति, प्रतिक्रिया कर घुलनशील सिलिकेट बनाता है, तो इसका कारण भी सही है, इसीलिए इसका कांच की बोतल में भंडारण नहीं हो सकता। तो कथन कारण दोनों सही है, ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट है, प्रेशर कुकर में एबोनाइट का हत्था लगाया जाता है क्योंकि, क्यों लगाया जाता है? एबोनाइट ऊष्मा के कुचालक होते हैं, इसलिए इसका हत्था लगाया जाता है जिससे हाथ में हाथ गर्म ना हो हमारे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित गैसों में से किस एक की सर्वाधिक मात्रा ज्वालामुखी विस्फोट में पाई जाती है? तो ये है जलवाष्प, ऑप्शन सी। जलवाष्प सबसे ज़्यादा निकलता है जब ज्वालामुखी विस्फोट होता है। जीरो बजट नेचुरल फार्मिंग के संबंध में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सत्य है? पहला कथन है, इस प्रकार की खेती में फसलों की सुरक्षा हेतु जैविक उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है, तो ये सही होगा। जैविक उर्वरक यूज़ किए जाएंगे तभी तो नेचुरल फार्मिंग होगी, जीरो बजट। दूसरा है, यह किसानों के निवेश को कम करती है, ये भी सही है। यह मिट्टी की उर्वरता को बढ़ाती है, ये भी सही है। सभी सही है, उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर बताएं। पहला कथन है, वसा में प्रति यूनिट कैलोरी की मात्रा सर्वाधिक होती है, ये सही है। दूसरा है, इसमें ऑक्सीजन कम होने से ऑक्सीकरण अधिक होता है, तो इसका कारण भी सही है, ऑप्शन होगा ए। वसा में प्रति कैलोरी जो यूनिट कैलोरी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक मिश्रित ग्रंथि यानी बहिःस्रावी तथा अंतःस्रावी का उदाहरण है? तो ये है अग्नाशय। अग्नाशय दोनों प्रकार की ग्रंथि है, बहिःस्रावी भी अंतःस्रावी भी। सूची वन को टू से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर चुनिए। एक तरफ तत्व के नाम दिए हैं, दूसरी तरफ अयस्क। तो मैग्नीशियम किसका अयस्क है? मैग्नीशियम है कार्नेलाइट का, और पहले का हो जाएगा टू। कैल्शियम, कैल्शियम जिप्सम का है, और सिल्वर, सिल्वर है अर्जेटाइट, कॉपर एजुराइट। तो इसमें सही ऑप्शन कौन सा होगा? इसमें सही ऑप्शन होगा सी। फिर से एक बार देख लेते हैं, magnesium carnallite, calcium gypsum, silver argentite, copper azurite. Next है, प्रकाश के किसी रंग का प्रकीर्णन निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? तरंग दैर्ध्य पर, ऑप्शन सी। जो प्रकीर्णन और तरंग दैर्ध्य होता है उनका विपरीत संबंध होता है, यानी अगर तरंग दैर्ध्य ज़्यादा होगी तो प्रकीर्णन कम होगा, अगर तरंग दैर्ध्य कम होगी तो प्रकीर्णन ज़्यादा होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ऐसे सही है? पहला कथन है, कथन है पादप कोशिका को कोशिका में कोशिका भित्ति का अभाव पाया जाता है, तो पहला वाला गलत है। दूसरा है, जंतु कोशिका में हरित लवक पाया जाता है, तो दूसरा वाला भी गलत है। पादप कोशिका में हरित हरित लवक भी पाया जाता है और पादप कोशिका में ही कोशिका भित्ति भी पाई जाती है, तो ना तो एक ना दो, ऑप्शन होगा डी। नेक्स्ट है, ये दिख नहीं रहा इसलिए हम इंग्लिश वाला देखेंगे। Which of the following disease is also known as lock jaw, तो कौन सी डिजीज़ को लॉक जॉ कहा जाता है? तो इसका नाम है टेटनेस, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, Chemical name of gammexane is, तो ये क्या है, गेमेक्सेन क्या है? ये है benzene hexachloride, option D. Next है, मानव शरीर में यूरिया उत्पन्न होता है, तो मानव शरीर में यकृत में यूरिया उत्पन्न होता है, ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक जैव उर्वरकों में सम्मिलित नहीं है? तो ये है कवक मूल, ये जैव उर्वरकों में सम्मिलित नहीं है। जो नील हरित शैवाल होते हैं, राई राइजोबिया होता है और दूसरे नाइट्रोजन निबंधक बैक्टीरिया होते हैं, वो जैव उर्वरकों में शामिल होते हैं, जबकि कवक शामिल नहीं होते। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर बताएं। पहला कथन है, जैविक संसार में उपस्थित संपूर्ण विविधता का मूल स्रोत स्वतः उत्परिवर्तन है, तो पहला सही है। दूसरा लिखा है कथन, कारण इसका लिखा है प्रकृति में उत्परिवर्तन अत्यंत कम दर पर होते हैं, तो ये गलत है। ये भी सही है लेकिन इसकी व्याख्या नहीं कर रहा है। प्रकृति में उत्परिवर्तन अत्यंत कम दर पर होते हैं, ये सही है। और पहला वाला भी सही है, जैविक संसार में उपस्थित संपूर्ण विविधता का स्रोत स्वतः उत्परिवर्तन है, दोनों सही है, ऑप्शन होगा बी। नेक्स्ट है, इसका इंग्लिश वाला पढ़ेंगे, density of water is maximum at, तो किस टेम्परेचर पे जो वाटर की घनत्व होता है वो सबसे ज़्यादा होता है, ये है फोर डिग्री सेंटीग्रेड पे, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा ऐसे सही है? पहला कथन है, अवरक्त तरंग का तरंगदैर्ध्य दृश्य प्रकाश में कम होता है, तो ये गलत है पहला वाला। दूसरा है, इसका प्रयोग रात्रि उपकरण में किया जाता है, तो ये सही है। तो ऑप्शन होगा केवल दो, ऑप्शन बी। अवरक्त तरंग जो होती है इसका तरंग दैर्ध्य दृश्य प्रकाश से अधिक होता है और इसका यूज़ दृष्टि उपकरण बनाने में किया जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार करें। पहला एक तरफ रोग दिया है, दूसरी तरफ विकार का संबंध। तो सेरेब्रल पाल्सी, सेरेब्रल पाल्सी वृद्धों में लिखा है, तो ये वृद्धों में नहीं होता है, ये मस्तिष्क का एक प्रकार का विकार है जो छोटे बच्चों में होता है। तो पहला वाला गलत हो गया। दूसरा हिस्टीरिया जवान महिलाओं में, ये सही है। बर्ड फ्लू ये पक्षियों में होता है, तो दूसरा और तीसरा सही है। सही सुमेलित पूछा है, ऑप्शन होगा ए, टू एंड थ्री।
मानव वृक्क प्रतिदिन लगभग कितने लीटर रक्त की शुद्धि करता है? तो ये शुद्धि करता है पंद्रह सौ लीटर, ऑप्शन डी। निम्नलिखित में से कौन सा एक सम्मेलन प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण से संबंधित है? तो ये सम्मेलन है 1979 का बॉन सम्मेलन। ये प्रवासी प्रजातियों के संरक्षण से संबंधित है, 1979 का बॉन सम्मेलन। निम्नलिखित में से कौन सा एक स्फुटदीप्त पदार्थ का उदाहरण है? तो ये है बेरियम सल्फाइड, ऑप्शन ए। स्फुटदीप्त पदार्थ कौन से होते हैं? जो कुछ देर के लिए प्रकाश उत्सर्जन करते हैं, उसके बाद फिर से बंद हो जाते हैं, इन्हें स्फुटदीप्त कहा जाता है, जैसे बेरियम सल्फाइड। जिंक सल्फाइड भी होता है, कैल्शियम सल्फाइड भी होता है, बेरियम सल्फाइड भी होता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस एक की रासायनिक सक्रियता सबसे कम होती है? तो सबसे कम होती है सोने की, ऑप्शन डी, जिसके कारण ये स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है सोना, क्योंकि इसकी रासायनिक सक्रियता किसी और के साथ नहीं होती या सबसे कम होती है। इन, इनमें से तांबे, चांदी, प्लेटिनम ये सब किसी और पदार्थों के साथ पाए जाते हैं, जबकि जहाँ सोना मिलता है वहाँ सिर्फ सोना मिलता है। निम्नलिखित में से किस एक को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है? तो ये राइबोसोम को प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है, ऑप्शन होगा बी। और राइबोसोम की खोज किसने की थी? पैलेड ने, पैलेड ने की थी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से से रोग जल संक्रामक हैं? टाइफाइड, हैजा, ट्यूबरकुलोसिस, हेपेटाइटिस वन। तो इसमें से ये हेपेटाइटिस ए है, तो इसमें से टाइफाइड, हैजा और हेपेटाइटिस, टाइफाइड, हैजा और हेपेटाइटिस वन, टू और फोर, ऑप्शन सी, ये जल संक्रामक है। जबकि जो ट्यूबरकुलोसिस होता है ये जीवाणु से फैलने वाला रोग है, जो किसी को के सामने मतलब जिसे हुआ है अगर वो थूक दे और हम सामने हैं तो हमें हो सकता है। नेक्स्ट है, इंसुलिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातु मौजूद होती है? तो इंसुलिन में होता है जस्ता, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन जैव विविधता की वृद्धि में सहायक है? तो ये है पारितंत्र की उत्पादकता भी सहायक है, पारितंत्र की आयु भी, मध्य व्यवधान भी, उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर बताएं। पहला कथन है, पृथ्वी पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस केवल हानिकारक पदार्थ प्रभाव पैदा करती है। तो ये गलत है, केवल हानिकारक प्रभाव ही पैदा नहीं करती है। कुछ आ, कुछ ऐसे भी चीज़ें हैं जिनसे जिनमें कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ होता है, जैसे कि प्रकाश संश्लेषण। दूसरा, यह ग्लोबल वार्मिंग का एक प्रमुख कारण है। दूसरा सही है, पहला वाला गलत है।
ऑप्शन कौन सा सही होगा? डी। ए गलत है परंतु आर सही है। 1997 में अनुमोदित क्योटो प्रोटोकॉल कब लागू हुआ था? तो ये लागू हुआ था 2005 में, ऑप्शन सी। अनुमोदित कब हुआ था? 1997 में, लागू हुआ 2005 में। रक्त का थक्का बनाने में सहायक फाइब्रिनोजन नाम, नामक प्रोटीन का उत्पादन किसके द्वारा होता है? तो ये होता है यकृत के द्वारा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? तो ये विटामिन है कैल्सीफेरॉल, रेटिनॉल, टेकोफेरॉल। कैल्सीफेरॉल है विटामिन डी, रेटिनॉल है ए, टेकोफेरॉल है ई। तो जल में घुलनशील जो विटामिन होते हैं वो बी और सी होते हैं, बस जल में घुलने वाले बी और सी होते हैं। और वसा में घुलने वाले ए होता है, डी होता है, ई होता है और के होता है, ए डी ई के, जबकि बस दो विटामिन है जो जल में घुलते हैं, बी और सी। नेक्स्ट है, सूची वन को टू से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर बताइए। सूची वन और टू दिया हुआ है, तो इसमें हम इंग्लिश वाला देखेंगे क्योंकि हिंदी वाला दिख नहीं रहा है इस। तो नाइट्रस ऑक्साइड, नाइट्रस ऑक्साइड ये निश्चेतक के रूप में यूज़ होता है, निश्चेतक मतलब एनिस्थेटिक। उसके बाद स्ट्रेप्टोमाइसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन का यूज़ होता है एंटीबायोटिक्स में। एस्पिरिन, एस्पिरिन का यूज़ होता है एंटीपायरेटिक्स में, एंटीपायरेटिक्स में। फिनॉल, फिनॉल का यूज़ होता है एंटीसेप्टिक में। इसमें ऑप्शन कौन सा सही होगा? D, nitrous oxide anti anaesthetic में, और उसके बाद स्ट्रेप्टोमाइसिन एंटीबायोटिक में, एस्पिरिन एंटीपायरेटिक्स में, फिनॉल एंटीसेप्टिक में। नेक्स्ट है, नाइट्रीकरण के प्रथम चरण में क्या होता है? नाइट्रीकरण के प्रथम चरण में अमोनिया का बदलाव नाइट्रेट में होता है, अमोनिया का बदलाव नाइट्रेट में होता है नाइट्रीकरण के प्रथम चरण में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक लाल, नीले तथा हरे प्रकाश के पुंज का एक स्थान पर मिलने का प्रभाव है? तो ये है प्रकाश का सफ़ेद हो जाना। जब लाल, हरा और नीला रंग मिलता है एक ही जगह पर तो प्रकाश का रंग सफ़ेद हो जाता है। नेक्स्ट है, गहरे जलीय पारिस्थितिक तंत्र का जैव भार पिरामिड होता है। तो ये पिरामिड होता है उल्टा, ऑप्शन बी। उल्टा मतलब ऐसा बना होता है। गहरे जलीय भाग में जो बड़ी मछली होती है उसका भार सबसे ज़्यादा होता है, जैव भार की बात की गई है यहाँ पे। उसके बाद फिर छोटी मछलियाँ, फिर जंतु प्लवक, फिर पादप।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन से अम्लीय वर्षा का प्रभाव है? तो अम्लीय वर्षा का पहला वाला है पौधों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया बाधित होना, तो पहला सही है। दूसरा है संगमरमरी इमारतों का क्षरण होना, ये भी सही है, ऑप्शन होगा सी, ए और बी दोनों। पर्यावरण पर पहला वैश्विक शिखर सम्मेलन था, तो पहला था स्टॉकहोम सम्मेलन 1972, ये 5 जून को हुआ था, इसीलिए हम जो पर्यावरण दिवस है उसे 5 जून को मनाते हैं। नेक्स्ट है, आहार में लवण का मुख्य उपयोग है, तो मुख्य उपयोग है भोजन पाचन हेतु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लघु मात्रा में पैदा करना, तो ऑप्शन डी होगा। लवण का उपयोग क्या है? भोजन पाचन हेतु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लघु मात्रा में पैदा करना। निम्नलिखित में से कौन सी एक पारिस्थितिकी दबाव की इकाई है? तो ये इसका नाम है बार, ऑप्शन ए। वायुमंडल में प्रकाश के विसरण का कारण है, तो विसरण का कारण है धूल कण, प्रकाश के विसरण का कारण धूल कण। निम्नलिखित में से किस विटामिन में नाइट्रोजन पाया जाता है? तो ये विटामिन है विटामिन बी, ऑप्शन बी। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए, एक तरफ संस्था दी है, दूसरी तरफ मुख्यालय। तो आईयूसीएन का मुख्यालय मॉरिशस में है, सही है। वन्य विश्व वन्यजीव कोष, इसका मुख्यालय ग्लैंड में है, ये भी सही है। यूएनईपी नैरोबी में है, ये भी सही है। उपरोक्त में से कौन से सही सुमेलित हैं? तो ये है उपरोक्त सभी, ऑप्शन डी। आईयूसीएन मार्गस और विश्व वन्यजीव कोष ग्लैंड यूएनईपी नैरोबी, केन्या की राजधानी नैरोबी। मृदा में पाए जाने वाले निम्नलिखित में से किस जल का अवशोषण पौधों की जड़ों द्वारा किया जाता है? तो यह कोशिका जल, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जैव भूतल पर अत्यधिक जैव विविधता वाले क्षेत्रों में प्रगणित नहीं किया जाता है? तो ये घास के मैदान, ऑप्शन सी। इनमें जो प्रवाल भी भित्तियाँ होती हैं, यहाँ अत्यधिक जैव विविधता पाई जाती है। उष्णकटिबंधीय वर्षा क्षेत्र में भी अत्यधिक जैव विविधता पाई जाती है। आर्द्र भूमियों में भी अत्यधिक जैव विविधता पाई जाती है। घास के मैदान में भी जैव विविधता पाई जाती है, लेकिन अत्यधिक नहीं पाई जाती। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? Vitamin B five, vitamin K, vitamin D, vitamin A. तो विटामिन बी फाइव पेलाग्रा से संबंधित है। विटामिन बी के, बी के जो है वो निक्टालोपिया से संबंधित नहीं है, ये विटामिन ए से संबंधित रोग है। और विटामिन डी ये ऑस्टियोमेलेसिस से है, और विटामिन ए जीरोथैल्मिया से है। तो पहला डी भी सही है, बी भी सही है, ए भी सही है, सही नहीं पूछा है, ऑप्शन होगा सी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पर विचार करें, बर्ड फ्लू, बर्ड फ्लू होता है एच फाइव एन वन से, तो पहला वाला गलत हो गया। बर्ड फ्लू होता है एच फाइव एन वन से। स्वाइन फ्लू होता है एच वन एन वन से, तो दूसरा वाला भी गलत हो गया, पहला भी गलत, दूसरा भी गलत। डॉग फ्लू होता है एच थ्री एन एट से, तीसरा वाला सही है, इसको ऐसे होता ये तब सही होता। बर्ड फ्लू होता है एच फाइव एन वन से, स्वाइन फ्लू होता है एच वन एन वन से और dog flu H three N eight से। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? इसमें सत्य कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो दो, एक और दो सुमेलित नहीं है, ऑप्शन होगा सी। नेक्स्ट है, इंटरफेरोमीटर की सहायता से मापा जाता है, तो मापा जाता है तारों और आकाशगंगा का व्यास मापा जाता है इंटरफेरोमीटर से। बायोलॉजिकल ऑक्सीजन मांग किस एक प्रदूषक को मापने की प्रमुख इकाई है? तो ये है जल प्रदूषक को मापने की इकाई, इकाई बीओडी, बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड। निम्नलिखित में से कौन या कौन से वायु प्रदूषण रोकथाम की यंत्रीय विधि हैं? पहला है साइक्लोन डिवाइडर, तो ये नहीं है। बैग फिल्टर ये है, साइक्लोन कलेक्टर भी है, साइक्लोन सेपरेटर भी है। साइक्लोन डिवाइडर जो है ये वायु प्रदूषण के रोकथाम की विधि नहीं है। तो हो गया इसका ऑप्शन सही two three and four, option A. निम्नलिखित में से कौन सा एक आनुवंशिक संसाधनों को प्राप्त करने तथा उनसे मिले लाभों के समुचित एवं निष्पक्ष बंटवारे से संबंधित है? तो ये है Nagoya protocol, option B. Nagoya protocol कब स्वीकार किया गया था? 2010 में। नेक्स्ट है, इसी नागोया प्रोटोकॉल की को ही एबीसी प्रोटोकॉल कहा जाता है। पारिस्थितिक निकेत के संदर्भ में कौन सा एक कथन असत्य है? पहला कथन है निकेत एक सूक्ष्म निवास होता है, ये सही है। पारिस्थितिकी निकेत शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ग्रीनेल्स ने किया गया था, ये भी सही है। एक निकेत में पौधे एवं जीवों की विभिन्न प्रकार की जातियां एवं उपजातियां एक साथ निवास करती हैं, तो ये गलत है। इसमें एक ही प्रकार की जाति और उपजाति जब निवास करेगी तब उसे निकेत कहा जाएगा। इसमें असत्य पूछा है, ऑप्शन होगा सी। किसी निकेत में रहने वाली जाति दूसरे निकेत में रहने वाली जाति की पूरक होती है, ये भी सही है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर बताएं। पहला कथन है जैवमंडल एक खुला तंत्र है, तो ये सही है। दूसरा है इसमें ऊर्जा का सतत निवेश तथा पदार्थों का सतत बहिर्गमन होता है, होता रहता है, तो ये भी सही है, इसका कारण भी सही है, कथन भी सही, ऑप्शन होगा ए। नेक्स्ट है पारिस्थितिकी तंत्र में घटकों में निम्नलिखित में से कौन एक जैवीय घटक है? तो जैवीय घटक है बैक्टीरिया, ऑप्शन डी।
तापमान और फास्फोरस प्रोटीन ये अजीवी घटक हैं, अजैविक घटक हैं, जबकि बैक्टीरिया, शैवाल आदि जो होते हैं ये जैविक घटक होते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर बताएं। मैंग्रोव वन प्राकृतिक रक्षक कहे जाते हैं, ये सही है। मैंग्रोव वन समुद्री तूफानों की प्रभावितता कम कर तटीय सुरक्षा प्रदान करते हैं, ये भी सही है, ऑप्शन होगा ए। रबन, रमन प्रभाव का संबंध है, तो रमन प्रभाव का संबंध है सभी पारदर्शी माध्यम से गुजरने वाली किरणों से। रमन प्रभाव का संबंध सभी पारदर्शी माध्यम से गुजरने वाली किरणों से है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? एक तरफ प्रोटीन दिया है, दूसरी तरफ उसके स्रोत। तो जिन, जिन मक्का में मिलता है, गोसिपिन, गोसिपिन जो है ये कपास में मिल, मिलने वाला प्रोटीन है, तो दूसरा वाला सही नहीं पूछा है तो ऑप्शन बी होगा। प्रो, प्रोलेमीन्स ये दालों में मिलता है, ग्यूटेलिन्स अनाज में मिलता है। ये जैसे लिखा है ऐसे याद कर लीजिएगा, टफ है कोई बात नहीं, फिर कभी आए तो गलत नहीं होना चाहिए। जिन मिलता है मक्का में, प्रोलेमीन्स मिलता है दालों में, ग्यूटेलिन्स मिलता है अनाज में, और जो गोली, गोसिपिन है जो गलत है, गोसिपिन मिलता है कपास में। नेक्स्ट है,
निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? पहला है गहन पारिस्थितिकी, ये अर्नीजनेस से संबंधित है, पहला सही है। पारिस्थितिकी तंत्र यानी इकोसिस्टम, ये टांसले से संबंधित है, ये सही है। पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजी, इकोलॉजी शब्द टेलर ने नहीं दिया था, इसे दिया था अर्नेस्ट हैकल ने, तो इसमें सही नहीं पूछा है, ऑप्शन सी होगा। पारिस्थितिकी शब्द अर्नेस्ट हैकल ने दिया था। पारिस्थितिकी निशे यानी जिसे पारिस्थितिकी निच कहा जाता है, ये ग्रीनेल ने दिया है। तो पहला, दूसरा और चौथा सही है, तीसरा गलत है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? सेरोलॉजी, ये रुधिर सीरम का वैज्ञानिक अध्ययन, ये सही है। हर्पेंटोलॉजी, हर्पेंटोलॉजी जो है सांपों से संबंधित है, सही नहीं पूछा है, ऑप्शन बी होगा। ऑर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन है। जेरोंटोलॉजी वृद्ध होने की प्रक्रिया का अध्ययन, तो गलत कौन सा हो गया? Option B. जहाँ पर जातियों की पर्याप्तता तथा स्थानीय जातियों की अधिकता पाई जाती है, लेकिन साथ ही इन जीव जातियों के अस्तित्व पर निरंतर संकट बना रहता है, वह क्षेत्र कहलाता है। तो ऐसा क्षेत्र हॉट स्पॉट कहलाता है, जहाँ पे जातियाँ तो खूब सारी हैं, उनकी पर्याप्त मात्रा भी है, लेकिन उन पे संकट मंडरा रहा है, तो उसे हॉट स्पॉट घोषित कर दिया जाता है। नेक्स्ट है, कवक से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एलएसडी एक विभ्रमी पदार्थ है जो कवक द्वारा बनाया जाता है, तो ये सही है। दूसरा है, ये प्रोटीन और प्रोटीन एवं विटामिन के मुख्य साधन है, ये भी सही है, ऑप्शन होगा सी, एक और दो दोनों।
यदि किसी व्यक्ति का रुधिर दाब बहुत कम हो गया है तो इनमें से कौन सा हार्मोन देने पर उसे लाभ होगा? तो यह है एड्रेनलिन, एड्रेनालिन, ऑप्शन बी, इससे रुधिर का दाब बढ़ेगा। नेक्स्ट है, ऊतकों का अध्ययन निम्न में, निम्न में से किसके अध्ययन, किसके अंतर्गत किया जाता है? तो ऊतकों का अध्ययन हिस्टोलॉजी के अंतर्गत किया जाता है, ऑप्शन होगा बी। निम्न पर विचार करें, एल्ब्यूमिन, ग्लो, ग्लोब्यूलिन, न्यूक्लियोप्रोटीन। उपरोक्त में से कौन सा या से संयुग्मी प्रोटीन के उदाहरण हैं? तो ये है केवल तीन, न्यूक्लियोप्रोटीन। एल्ब्यूमिन और ग्लोब्यूलिन ये सरल प्रोटीन होते हैं, जबकि जो न्यूक्लियो न्यूक्लियोप्रोटीन है तीसरा वाला, ये संयुग्मी प्रोटीन होता है। तो संयुग्मी प्रोटीन का उदाहरण पूछा है तो न्यूक्लियोप्रोटीन होता है, और एल्ब्यूलिन और ग्लोब्यूलिन ये दोनों सरल प्रोटीन होते हैं। याद रखिएगा, बहुत टफ है ये। निम्नलिखित में से कौन सा एक फास्फोरस घुलाने वाले जैव उर्वरक के रूप में जाना जाता है? तो ये है बैसिलस ल्यूडोमोनास, ऑप्शन डी। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? कच्छ वनस्पति स्थल और राज्य दिए गए हैं। तो देवी कौड़ा उड़ीसा में स्थित है, पिचावरम, पिचावरम केरल में नहीं है, ये तमिलनाडु में है। सही नहीं पूछा है, ऑप्शन बी गलत होगा, पिचावरम तमिलनाडु में है। अचरा रत्नागिरी ये महाराष्ट्र में है, मुथुपेट तमिलनाडु में है। पिचावरम और मुथुपेट दोनों तमिलनाडु में है, और देवी कौड़ा उड़ीसा में है, अचरा रत्नागिरी महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट है, यदि दो समतल दर्पण 30 डिग्री कोण पर झुके हों तो उनके मध्य में रखी गई वस्तु के वस्तु के बने प्रतिबिंबों की संख्या होगी। तो इनकी संख्या जो होगी वो होगी 11। एक फॉर्मूला होता है three sixty degree upon theta minus one, तो उतनी संख्या आती है। तो थीटा की जगह पर हम 30 डिग्री रख देंगे तो 360 अपॉन थर्टी माइनस वन ये करेंगे तो हमें 11 आएगा, आंसर 11 आएगा। तो यही है संख्या, प्रतिबिंबों की संख्या 11 आएगी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर बताएं। ठंडे देशों में अल्कोहल को तापमापी के रूप में, द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है, तो पहला वाला सही है। दूसरा है अल्कोहल का द्रवणांक उच्चतर होता है, तो ये गलत है। जो उसका निम्नतम द्रवांक होता है इसलिए इसे रखा जाता है तापमापी में। तो पहला वाला सही है, दूसरा गलत है, ऑप्शन होगा सी।
नेक्स्ट है, निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए तथा कूट के माध्यम से सही सुमेलित युग्मों को पहचानें। सीटी स्कैन एक्स किरणों से होता है, दूर संचार दूर संचार माइक्रोवेव तरंगों से होता है, टीवी प्रसारण रेडियो तरंगों से होता है, तीनों सही है, ऑप्शन होगा डी, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर बताएं। लार में एमाइलेज तथा लाइसोजाइम नामक दो एंजाइम पाए जाते हैं, तो ये सही है। कारण इसका लिखा है, एमाइलेज स्टार्च को शर्करा में तोड़ता है, जबकि लाइसोजाइम भोजन में उपस्थित जीवाणुओं को नष्ट करने में सहायक होता है। तो ये भी सही है, लेकिन ये इसकी व्याख्या नहीं करता, इसलिए ऑप्शन होगा बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक जैव निम्नीकृत नहीं है? तो ये है चांदी की पन्नी, ऑप्शन बी। बाकी सभी जैव निम्नीकृत हैं। निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया जलचक्र में शामिल प्रक्रिया का एक हिस्सा नहीं है? तो ये है ऊर्ध्वपातन, ऑप्शन बी। वाष्पीकरण, हिमीकरण, विलगन, विगलन, ये सभी जलचक्र में शामिल हैं, ऊर्ध्वपातन नहीं है। प्लास्टर ऑफ पेरिस निम्नलिखित में से किसका एक उत्पाद है? तो ये है कैल्शियम का उत्पाद। प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो फॉर्मूला होता है वो two C A C S O four into H two O, two C A S O four dot H two O into H two O. Next है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग विस्फोटक के उत्पादन में किया जाता है? तो यह ग्लिसरॉल। निम्नलिखित में से कौन सा, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? तो यीस्ट जो है ये किण्वन से बनता है, और कैसीन, कैसीन दूध प्रोटीन है। एलोवेरा, एलोवेरा आवृत बीजी है। घटपर्णी परजीवी आवृत बीजी लिखा है, ये गलत है, ऑप्शन डी होगा। जो घटपर्णी होता है ये परजीवी नहीं है, बल्कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा अपना भोजन बनाने में सक्षम होता है, तो ऑप्शन डी सही होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य विभिन्न केंद्रित सुधारों को सफलतापूर्वक लागू कर पूंजीगत परियोजनाओं के लिए अतिरिक्त पूंजी पाने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? तो इस देश का, इस राज्य का नाम है मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी। तो मध्य प्रदेश जो है ये विभिन्न केंद्रित सुधारों को सफलतापूर्वक लागू कर पूंजीगत परियोजनाओं के लिए अतिरिक्त पूंजी इसको दी गई है मध्य प्रदेश को, क्योंकि इसने अपनी योजनाओं को सही से लागू किया है। नेक्स्ट है, हुरुन ग्लोबल 500 रिपोर्ट 2020 में निम्नलिखित में से किसे शीर्ष मूल्यवान कंपनी का स्थान प्राप्त हुआ है?
तो ये है एप्पल, ऑप्शन सी। हाल ही में कौन सा राज्य ई कैबिनेट प्रणाली लागू करने वाला पहला राज्य बना है? यह है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन डी। नेक्स्ट है, इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी लोकतंत्र सूचकांक 2020 में भारत किस स्थान पर रहा? तो भारत का स्थान था 53, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, पहला स्थान इसमें किसका था? पहला स्थान था नॉर्वे का और सबसे लास्ट में था उत्तर कोरिया। नासा द्वारा घोषित स्फेयर एक्स मिशन किस एक के अध्ययन से संबंधित है? तो ये संबंधित है आकाशगंगा और ब्रह्मांड निर्माण प्रक्रिया से संबंधित स्फेयर एक्स। नेक्स्ट है, हाल ही में निम्न में से किस क्रिकेटर को जनवरी 2021 में उनके शानदार प्रदर्शन के लिए ICC men's player of the month award के लिए चुना गया? तो इनका नाम है ऋषभ पंत। जनवरी में इनको दिया गया था ऋषभ पंत को, ऑप्शन बी। भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम कहाँ बनाया जा रहा है? तो ये राउरकेला में बनाया जा रहा है, उड़ीसा में, ऑप्शन डी। हाल ही में माउंट मेरापी में ज्वालामुखी विस्फोट प्रारंभ हुआ, यह किस देश से में स्थित है? तो माउंट मेरापी स्थित है इंडोनेशिया में, ऑप्शन सी। विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व कैंसर दिवस चार फरवरी को मनाया जाता है, ऑप्शन बी। ब्यूटीफुल थिंग्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं जो बाइडन के बेटे हंटर बाइडन, ऑप्शन डी। पानी में कुछ अपद्रव्यों को मिलाने पर उसका हिमांक, उसकी हिमांक पे क्या असर पड़ेगा? तो हिमांक घटेगा, ऑप्शन ए।
निम्नलिखित में से कौन सा या से दांतों की मजबूती के लिए आवश्यक है? तो फ्लोरीन आवश्यक है, कैल्शियम आवश्यक है, फास्फोरस आवश्यक है, दो तीन चार, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, सूची वन को टू से सुमेलित करें तथा नीचे दिए गए कोड की सहायता से सही उत्तर बताइए। एक तरफ औषधि के नाम दिए, दूसरी तरफ उसके स्रोत। पेनिसिलिन का स्रोत है कवक, एंटीपायरेटिक का सर्पगंधा, कुनैन का सिनकोना की छाल, निकोटीन तंबाकू। इसमें सही ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन, ऑप्शन डी। पेनिसिलिन, कवक, एंटीपायरेटिक, सर्पगंधा, कुनैन, सिनकोना छाल, निकोटीन, तंबाकू। नेक्स्ट है, लास्ट है ये, निम्नलिखित में से कौन प्रवाल विरंजन में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कारक है? तो वैश्विक ऊष्मन यानी जो टेम्परेचर बढ़ रहा है क्लाइमेट का, ये सबसे बड़ा कारण है प्रवाल विरंजन का। ऑप्शन होगा डी। तो ये सभी क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। क्वेश्चन थोड़े टफ थे, लेकिन अगर आपने एक बार पढ़ लिया है तो बाद में कभी ये क्वेश्चन मिलेंगे तो गलत नहीं होंगे। ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching Breaktime Classes.